हेलो दोस्तों केसे हो सबी लोग हायब सब अच्छे होंगे, सबी लोगों की पिरफिसम बहुत जादा अच्छे तरीके से चल रही होगी सब डर लग रहा है, डर लगना भी चाहिए मेरे दोस्त वो जीत ही क्या, जिसमें जीत ही निश्चित हो, मजा दो तब आता है, जब हारने का बोज़ादा डर हो आज दिन तक जितने भी प्लेट फॉम है, उन्होंने एक्जाम के बाद ही बताया होगा या रिजल्ट आने के बाद बताया होगा कि हमारे यहां से इतना सिलेक्शन होगा, वो फेकते है या सहीते है यह तुम ही नहीं जानता हूँ लेकिन बताते ही हैं, लेकिन पहली बार मास्टर प्लस एजुकेशन आपको एक्जाम होने से पहले बता रहा है इस बार हमारे पास 300 प्लस वेकेंसी है, CACBJEE के अंदर और मैं इतना आपको बता देता हूँ, जिसको नहीं पता है, मास्टर प्लस एजुकेशन से 300 प्लस सिलेक्शन निकलने वाले हैं हमें विश्वास हैं हमारे बच्चों पे, हमें विश्वास हैं हमारे कंटेन पे आप भी यही हो, मैं भी यही हूँ, वो 3 मार्च को जब पेपर होगा, उसके बाद ही आपको पता लग जाएगा कि कितने सिलेक्शन हुए मतलब, आपको देखने को मिलेगा, कि एकाद ही बच्चा होगा, जिसने मास्टर प्लस एजुकेशन के चैनल को फॉल उप नहीं किया होगा, नवी तो मैक्सिमम जो 300 प्लस बच्चे हैं, वो मास्टर प्लस एजुकेशन के प्लेट्पोन से ही आने वाले हैं एड्मीट कार्ट जब से आया है, तब से थोड़ा बहुत डर लगा है, रिवजन केसे करें, कुछ बच्चों के मेरे पास कोल भी आए, देखो थियोरी के लिए मैं आपको बोल चुका है, थियोरी करते रहिएगा, और हमने जो MCQC8 कराया है, उसको थोड़ा PDF के क्योसंस को उनको कर लीजेगा, क्योंकि वही आपको अभी जो confidence देंगे, वही देंगे, क्यों सारे के सारे क्योसंस आप नहीं कर सकते हो, और दूसरी बात हमारे पास यहाँ पे ध्यान रखना है, जब आप exam देने जाओगे तीन तारीक को, तो बच्चे होते हैं कि साट क्योसंस अटे में भी चले गए तो इतना effect नहीं पड़ेगा, लेकिन आप attempt करके आओगे सारे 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 क्योसंस, और सारे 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 क्योसंस में इसे भी आपको पता है, पूरी के पूरे correct होंगे, नहीं होते हैं, उस हडबड़ी में कुछ न कुछ न कुछ तो गलत होंगे, इसलिए कम क् confusion है कि B होगा, C होगा, जिसमें आपको ठीक लगता है, उसको लगा दीजिएगा, क्योंकि यूनिवर्शिटी का exam नहीं है, दोस्त, एक competition का exam है, कुछ adjustments भी यहाँ पे लगता है, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ, कि जिस बच्चों को लगता है, आर थोड़ा बहुत एक questions अटेम करने पे आपके कितने marks आ रहे हैं, जादा questions अटेम करने पे आपके कितने marks आ रहे हैं, और वही आपको confidence देंगे, और इस टाइम पे आपको confidence लूज नहीं करना मेरे दोस्त, बस revision तगड़ा करना है, और revision theory का करना स्टार्ट कर दीजेगा, और जो हमने धनूस बेज 20 MCQ set दिये थे ना दोस्त, उसके PDF भी वहाँ पे available हैं, तो confidence के लिए उन questions को साथ में कर लीजेगा, एक बार revise भी हो जाएगा, तो उसे अंदर भी आपके अंदर confidence आ जाएगा, क्योंकि वह हमारे experience के questions थे, और कल सामको 7 बजे मिलेंगे YouTube पे, Power Electronics के last final set के साथ, तो सभी बच मिस नहीं होना चाहिए, जिन्होंने तीन सेट नहीं देखे हैं, देख लीजेगा, वहाँ से आदे Power Tons के कि उससे आपको देखने को मिलेंगे वहाँ पे, ओके हो सकता है, उससे ज्यादा है देखने को मिलेंगे, मतला आदे तो देखने को मिलेंगे आपको, चलेगा, thank you, take care love you and goodbye.